विर्पुर पलिस द्वारा विर्पुर नी सिम्मा थी एक महिलानी लाश बहार काडवा मा आवी हती मर्ती माहिती अनुसार सुरतनो रहवासी एवो रवी वसावा विर्पुर मा तेमनी पत्नियाने बेबाड को साथे जेठा बापाना टेकरा पांसे जूपडू बांदीन रहतो हतो बेमास पहला रवी ने पोतानी पत्नी साथे कोई कारणो सर माथा खुट था रवी ये तेनी पत्नीने पत्थरना गाजी की मौत ने घाट उतारी दिदी हती अने बाद मा तेनी लाशने जूपडा थी एक किलोमेटर दूर कब्रस्तान मा दफ्ना भी दिदी हती अने बाद मा रवी सुरत खाते नासी गए हतो अने बाड कोने अनाध आश्रम खाते मुक्या आगे हतो सुरत मा मरेल पशुओनो निकाल करवानू काम करी रहल रवी ए तेना पिता साथे मा था घुड़ थता तेना पिता नी पन हत्या करी होवानी फरियाद सुरत पॉलिस टीशन मा नो दाई हती फरियाद नाधारे पॉलिस से रवी नी कड़क कुछ परच करता रवी ए तेमनी पत्नीनी लाश पन विरपूर मा दफनावी होवानू बहर आवि भदु बादमा सुरत पॉलिस जयत्पूर ने विरपूर पॉलिस ने आकें सोपता पॉलिस रवी नी पत्नीनी लाश कब्रस्तान मा थी बहर गाड़ी फोरंसिक खाते मोगली आपी हदी हालतो रवी बे मर्डर केस मां पॉलिस कस्टडी मां छे पॉलिसे आ अंगे वधुता पास हाथ दरीश सुरत ग्राम्य मां कीम पॉलिस टेशन विस्तार मां फर्स्ट गुनाजिस्टन नंबर चत्त्री स्वबलिक ओगनिस IPC कलम 302 आरोपी रवी उर्फे रवलो सनो प्रताभवाई वसावा नाव तियां पकड़ायल छे त्यां येना पितान नू पत्थर मारी ने मोत निपजावी येने दाटी दी देल लता येना नू संधान मा त्यां नी पोलिस आगड येने कबूलात करी चे मारी पत्नी ने पन त्यां में आज रितना मारी येने त्यां दाटेल छे जे अकिकत आधारे एक्जेकटिव मेजिस्टेट नाव नी रुबरुनू पंचनामो करी और काईदेसर नी करिवाही करी डिड़ बोडी ने CRPC 133 मुजब बहर कड़ावी और साइन्टिफिक पीम करावी और काईदेसर नी करिवाही हाद दर्वा प्रेतन करें छे अब बनाव जे छे असरे चारेक मास अगाव बनेलो छे परन्तु जुपडामा पति-पत्नी रेताता अने बाड़को साथे यहना बाड़को ने तिया अनाथासरम मा राखेल छे अने आजसुदी आप बनाव बाबते अतरे कोई जान नो हती परन्तु जे पत्ती छे तिया पकड़ाया बाद तिया नी कबूलात अने तिया बिजा एक्स्टा जुडिशेल कनफेशन अधारे आगणी करेवाई हाद दर्वा प्रेतन करें छे पति-पत्नी ना जगड़ाना कारणे बनाव बनेयो तो यहाल तिया नू कबूलात छे परन्तु एफेसेल एनू पीएम थया बाद अगणी करीवा ही करवाई हो से